Guys, welcome back my channel Educational rkpoint। तो चलिए यहाँ पे अब शुरू करते हैं आपका इस, जैसा कि वैकेंट सीट हमने आपको बता दिया, तो अब शुरू करते हैं किस डेट पर क्या होगा। बारीकी से इसे जरा समझिएगा। यहाँ पे लिखा क्या है, it is notified for the admission to all the concern B Ed college state बिहार, state बिहार N C E T B Ed qualified registered candidate spot round counselling. यानी कि प्रत्येक कॉलेज को यह इन्फॉर्मेशन दिया जाता है कि स्पॉट राउंड काउंसलिंग के एडमिशन जो प्रोसेस है और शिक्षा शास्त्री जो भी दो साल के हैं और शिक्षा शास्त्री हैं उनका जो हेल्ड फ्रॉम टेन टेन यानी कि दस अक्टूबर से लेकर सत्रह अक्टूबर तक, कितने बजे से लेकर शाम दस बजे, सुबह दस बजे से लेकर शाम चार बजे तक आपके कंसर्न बीएड कॉलेज में, चाहे वो प्राइवेट हो या एफिलेटेड हो, of the state of Bihar, all principal head of the B.Ed college direct hereby the ensure the admission. जो भी वहाँ के हेड होंगे वो क्या करेंगे, इनका एडमिशन डायरेक्ट सुनिश्चित करेंगे। कुछ भी paper verification अब तो करेंगे ही, लेकिन डायरेक्ट कॉलेज में कोई भी बच्चा जा सकता है। और देख लीजिए और क्या, qualified register candidate vacancy and their college on the basis merit as per admission rule. अब मान लो कि आपका अस्सी नंबर है, जिसका फर्स्ट लिस्ट में जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया, और फोर्टी नंबर भी जाएगा, तो उनको तो वो तो अस्सी मार्क्स को ही लेंगे ना। खैर आप जाकर देखिए जो भी होगा। तो इस तरीके से मेरिट निकालते हैं। अब ये देखो, जैसा कि आज आपको दिख गया है कि किस कॉलेजों में कितनी सीटें खाली हैं। Invitation of the application college the merit preparation दस से ग्यारह अक्टूबर तक आपको मेरिट प्रिपरेशन मिलेगा। डिस्प्ले ऑफ द कब आपको दिखेगा, तो बारह तारीख को आपको दिखेगा। Paper verification concern college में कब होगा, तो तेरह से लेकर सत्रह तक होगा और आपको उस बीच में जाना है, अपना paper verification कराना है, then admission ले लेना है। अब देखो यहाँ पे modalities of the take admission of the spot round and counselling admission. इसका मतलब क्या हुआ, candidate will check the available, जो भी सीट अवेलेबल है वो वहाँ पे देख सकते हैं कि वो अवेलेबल है या नहीं है रिस्पेक्टिव कॉलेज में। फिर दूसरे में क्या करोगे, कैंडिडेट मस्ट क्वालिफाइड, यानी कि आप पास होने चाहिए, और जो भी not admitted, जिन्होंने कॉलेज में one second first second third round में काउंसलिंग में भाग नहीं लिया या एडमिशन नहीं लिया हो, वो college will take merit basis, आपको मेरिट बेसिस पर दिया जाएगा। Merit will be prepared by the college administration. Merit कहाँ से बनेगा, तो कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेशन वो करेंगे तैयार, और जो भी स्टेट नोडल ऑफिसर हैं। फिर चौथे में आइए पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। Those candidate who have not registered the counselling, जिन लोगों ने काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, their name will not show dash not entitled for admission. अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है और आप एडमिशन लेने जा रहे हो तो वो आपका, क्योंकि एल एन एम यू के रजिस्ट्रेशन में आपका नाम नहीं रहेगा, तो वो वैसे डिग्री अगर ले भी लोगे तो वो वेरीफाइड नहीं होगा। अब यहाँ पे देखो, C E T B Ed qualify and the registered candidate pay the partial admission. आप अगर आप जाते हो, आपका एडमिशन होता तो आपको तीन हज़ार रुपये पे करने होंगे खुद से कॉलेज फी के साथ।
देखो यहाँ पे अब दूसरा क्या है, student spot admission and the procedure of the college and department का क्या है। पहले में क्या लिखा है, college and department will logging the existing credential password user ID दो जो भी होंगे। College will search the applicant, आप सर्च करेंगे, इंटरिंग द एप्लीकेशन आईडी, वहाँ पे एप्लीकेशन आईडी डालेंगे। और यहाँ पे ये डिपार्टमेंट के लिए है, आपके लिए नहीं है। आपके लिए जो था मैंने आपको बता दिया। तो ये सारी चीज़ है, आप वहाँ पे देख सकते हो और एडमिशन कैसे ले सकते हो ये सब कुछ बता दिया। कब तक होगा फिर से सुन लो, तो एक अक्टूबर को जैसा कि आज आपको कॉलेज दिख गया, फिर यहाँ पे दस से ग्यारह अक्टूबर को होगा, फिर बारह अक्टूबर को आपको नोटिस बोर्ड पर कॉलेज दिखेगा, तेरह से सत्रह अक्टूबर तक आपको एडमिशन हो जाएगा। चलिए तो फिर इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching us.